दिग्विजय सिंह राठौर सांकड़ा, यानी कि मैं, भारत में आरक्षण के नाम पर चल रहे खेल के बारे में चर्चा करना चाहूँगा। आप में से बहुत से लोग आरक्षण का लाभ लेने वाले लोग होंगे, जिनको आरक्षण का लाभ मिला होगा, और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनका आरक्षण से बहुत नुकसान हुआ होगा, या उन्हें कम से कम ऐसा लगा होगा कि वे आरक्षण की नीति की वजह से ज़िंदगी में पीछे रह गए। आरक्षण की व्यवस्था देखकर लगता है कि भारत में अब जाति ही सबसे बड़ी योग्यता है। क्या जाति को कर्म और योग्यता से ऊपर रखा जाना चाहिए? सवाल यह है कि उच्च वर्ग के गरीब व्यक्ति को आरक्षण की ज़्यादा ज़रूरत है या आर्थिक रूप से संपन्न पिछड़ी जातियों को? ये हमें सोचना होगा। क्या किसी गरीब को इसलिए आरक्षण देने से इनकार किया जा सकता है कि वो एक सामान्य श्रेणी से ताल्लुक़ रखता है? इसलिए जानकार मानते हैं कि आरक्षण अगर देना ही है तो आर्थिक रूप से गरीब व्यक्ति को दिया जाना चाहिए और गरीब सामान्य श्रेणी में भी हो सकता है। मेरा यह मानना है कि आरक्षण गरीब को दिया जाना चाहिए और गरीब गरीब ही होता है। गरीबी की कोई जाति या धर्म नहीं होता। भारत में इस वक्त करीब उनपचास पॉइंट पाँच प्रतिशत आरक्षण है, यानी सरकारी नौकरियों और शिक्षा व्यवस्था के बड़े हिस्से में आरक्षण है। देश की उनसत्तर पॉइंट दो तीन प्रतिशत जनसंख्या आरक्षण के दायरे में है। इनमें आर्थिक रूप से संपन्न लोग भी शामिल हैं। आर्थिक रूप से संपन्न लोग आरक्षण का फ़ायदा उठाना कभी नहीं भूलते। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार आज़ादी के तीस साल बाद आरक्षण की व्यवस्था को समाप्त कर देना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी आरक्षण व्यवस्था समाप्त नहीं हुई। क्या कोई देश आरक्षण के दम पर आगे बढ़ सकता है? आरक्षण के कारण योग्यतम व्यक्ति को अवसर न मिलकर अयोग्य व्यक्ति को अवसर दिया जा रहा है। तीन सौ में से ज़ीरो पॉइंट अड़सठ अंक प्राप्त करने वाला फिजिक्स का लेक्चरर है। जीके में ज़ीरो एवं गणित में माइनस नौ अंक प्राप्त करने वाला भी गणित का अध्यापक है। पिछले सत्तर सालों से देश में पिछड़ी जातियों को पंद्रह प्रतिशत, पिछड़ी जनजातियों को सात पॉइंट पाँच प्रतिशत तथा अन्य पिछड़े वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण प्राप्त है। कहा जाता है कि हमारे देश के सभी नागरिकों को समानता का अधिकार है, लेकिन सामान्य वर्ग की जातियों को सरकारी नौकरियों में समानता नहीं दी जा रही है। अब ये हमें सोचना होगा कि आरक्षण से आरक्षण का खेल कब तक चलेगा, इसे कब तक समाप्त किया जाएगा। जय हिंद, धन्यवाद।